बेटी छोए माजी मैं मेरो इत क्या छो कसूर। बेटी छोए माजी मैं मेरो इत क्या छो कसूर। दहेज।
टिहरी जनपद के घनसाली तहसील के अंतर्गत गहड़ गाँव की बेटी वन्दना, जिसका ब्याह पास के गाँव पिपोला गाँव के जीत सिंह से हुआ था, जिसकी पिछले दिनों 20 अप्रैल को ससुराल में संदिग्ध परिस्थितियों में मौत हो गई थी। मायके वालों का आरोप है कि दहेज के लोभी उसके शिक्षक पति जीत सिंह और परिवार के अन्य सदस्यों ने मिलकर उनकी हत्या कर दी थी। इस मामले की तहकीकात करने के लिए जागो उत्तराखंड वन्दना के गहड़ गाँव पहुँचा और जानने की कोशिश की कि दहेज के लोभियों के प्रति उसके परिजनों और गाँव की बहू बेटियों में कितना आक्रोश है। देखिए जागो उत्तराखंड के संपादक आशुतोष नेगी की ये ग्राउंड रिपोर्ट।
ये टिहरी जनपद का गहड़ गाँव है, बालगंगा तहसील में आता है। ये घनसाली, इसकी मुख्य तहसील घनसाली है और बालगंगा इसकी उप तहसील है। यहाँ की एक बेटी वन्दना, जिसकी उम्र लगभग 22 साल थी, पिछले दिनों 20 तारीख के आसपास अप्रैल उसकी हत्या करने की आशंका गाँव वाले और उनके परिवार वाले व्यक्त कर रहे हैं। उसकी शादी यहाँ से कुछ किलोमीटर दूर पिपोला गाँव में हुई थी और उनके जो पति हैं वो पेशे से शिक्षक बताए जा रहे हैं। सारे आरोपियों को फिलहाल पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है, लेकिन जो अभी पोस्टमार्टम रिपोर्ट आई है वो कई तरह के सवाल खड़े कर रही है, जिसमें ये बताया जा रहा है कि लड़की की मौत गला दबने से हुई थी। परिवार वालों का कहना है कि उसकी हत्या को आत्महत्या का रंग दिया जा रहा है। यहाँ पे उनके जो पिताजी हैं वो मेरे साथ हैं, आ, उनसे जानेंगे कि कब शादी हुई थी वन्दना की और जो वो आरोप लगा रहे हैं किस आधार पे लगा रहे हैं। भाई साहब, ये जो आपकी बेटी की शादी हुई थी ये कब हुई थी और आप जो कह रहे हैं कि हत्या हुई, क्यों कह रहे हैं?
उसकी शादी भाजी चौदह अप्रैल चौदह जनवरी 2019 को हुई थी। फिर उसके बाद वो पाँचवें दिन से उससे मारपीट शुरू करने लग गया था। फिर वो चौदह अप्रैल 2019 को भाग के घर यहाँ हमारे आए। फिर तब हमने उससे पूछा कि क्या, क्यों, किस आए तो क्या, फिर इसलिए वो उसको उत्पीड़न करता रहा कि तेरे बाप को जो है नौकरी वाला पति मिला है, क्या दिया तेरे बाप ने? फिर छः सात दिन बाद जो है उसका बाप और उसका पति यहाँ आया रात को, उन्होंने माफ़ी मुफी मांगी कि अब जो है ऐसा नहीं होगा। फिर हमने बोला कि चलो भाई खाने कमाना वाली बात है कि घर बस जाए ये। फिर लड़की भी तैयार हो गई कि नहीं करनी रिपोर्ट। उसकी जो है यहीं पे रात दिन रात ड्यूटी थी, मैंने तो मैं उसी समय उसकी एफ कर लेता। पर उसकी नदी एक शिक्षक होने के कारण जो है जब मैंने सोचा बाद में कि शिक्षकों के भरोसे जो लोगों ने हज़ारों बच्चे छोड़ रखे हैं, एक लड़की को भेज दूँ। फिर बीच में वो लड़ाई झगड़ा करता रहा। फिर लड़की ने, मैं पूछता रहा लड़की को करनी है नहीं नहीं पापा इसके लिए जो है शर्म हो जाएगी, डेली आता जाता रहता है और मारपीट करेगा।
ये जो 20 तारीख को आप बता रहे हो कि 20 तारीख को उसकी हत्या की गई, वो जानकारी आपको कैसे हुई, क्या हुआ उस दिन?
बीस तारीख को उसके ससुर ने मेरे को पौने नौ बजे फ़ोन किया रात को कि इधर आ जा, यहाँ बहू की तबीयत खराब हो गई है, उन्हें बहुत, वो बहुत बीमार है।
रात को।
फिर मैंने बोला भाई कैसे बीमार है? फिर बाद में उसको फिर मैंने बोला कि भाई कैसा बीमार है? उसने बोला पूरी बीमार होगी। मैंने बोला भाई कैसे बीमार है? मैं पूरी बीमार तो नहीं, पूरी बीमार हो गए। बोले हाँ। मैंने मैं यहाँ नहीं आता हूँ। मैंने मैंने बोला मैं पुलिस भेज रहा हूँ वहाँ। फिर उसके बाद जो है मैंने 108 को फ़ोन किया। 108 वालों ने जो है नई टिहरी पुलिस कंट्रोल रूम को फ़ोन किया। उन्होंने घनसाली तहसील को फ़ोन किया। घनसाली थाने वालों ने जो है बालगंगा तहसील को फ़ोन किया। वहीं से जो है राजस्व पुलिस आई। फिर बाद में थोड़ी देर बाद ग्यारह बजे लगभग गए हम यहाँ। एक मेरा भाई था, एक हमारे गांव के थे।
जब आप वहाँ पहुँचे तो वन्दना का जो शरीर था, क्या वो ऊपर से लटक रहा था? जो लटकाने की बात हो रही है कि आत्महत्या हुई, किस तरह से देखा आपने जब पहली बार देखा? और जो वहाँ पे आप यहाँ के पटवारी वगैरह भी गए होंगे, उन लोगों ने क्या देखा सबसे पहले?
पटवारी लोग मेरे से पहले पहुंचे थे, वो भी बोले थे कि ये बेड पे लेटी थी। वो जो है पीठ के बल ऊपर लेटी थी, हाथ उसका ऐसा था। मैंने बोला कि उसका हाथ ऐसा पकड़ा, वो ऐसा हिला था, ऊपर के बाद मुंह में उसका झाग आ रहा था। बस मैं ज़्यादा नहीं, मैंने
चोट के निशान कहाँ कहाँ लगे थे उसमें?
चोट के निशान उसके यहाँ पे थे और एक पीछे था, और मैंने कहीं उसके चोट के निशान नहीं देखे। बाद में बोला थे बोले पीठ में भी है, वो तो पंचनामे में देखा होगा, पोस्टमार्टम रिपोर्ट में आएगा। मैं तो दया से मैंने रो रहा था, मैं वहाँ पे नहीं देख पाया मैं उसको।
एक चीज़ और इसमें इम्पोर्टेंट है कि आप जैसे कह रहे हैं कि वो आत्महत्या नहीं थी, हत्या हुई है उसकी, तो वहाँ पे कौन-कौन लोग रहे होंगे और क्या उन्होंने मिलके ऐसा किया होगा?
बिल्कुल उन्होंने मिलके की, किया है।
कौन-कौन लोग थे वो?
उसके सास वहाँ पे थे, ससुर थी, उसकी एक ननद है वहाँ पे, ननद का जवाई था वहाँ पे, एक ननद की जो है वो लड़की भी है वहाँ पे। उन्होंने मिलके जो है अगर जैसे फंदे की रिपोर्ट भी आ रही कि उन्होंने फंदे मार के उन्होंने फंदा लगाया सबूत को मिटाने के लिए, उन्होंने फंदा लगाया उसमें इससे पोस्टमार्टम रिपोर्ट में जो ये आ जाए कि इसने जो फंदा लगाया। फंदा हमारी बेटी लगाई नहीं, उन्होंने हत्या की है, चाहे किस कोई भी जांच हो जाए।
आप देख सकते हैं कि जो इस गांव की बहू बेटियां हैं और जो बुजुर्ग माताएं हैं वो भी दहशत में है, क्योंकि हमारे पहाड़ में इस तरह की घटनाएं आम नहीं है और सबको डर है कि वन्दना के बाद अगर वो कहीं अपनी बेटी की शादी कहीं दूसरे गांव में करें तो क्या ऐसा उसके साथ भी हो सकता है, क्योंकि अगर ये परंपरा शुरू हो गई तो ये फिर आगे बढ़ती जाएगी और दोषियों को सज़ा ज़रूर मिलनी चाहिए। मेरे साथ यहाँ पे परिवार के अन्य सदस्य भी हैं, वन्दना के भाई हैं जो कि फ़िलहाल देहरादून में पढ़ाई कर रहे हैं। आपसे फ़ोन पे मेरी बातचीत हो रही थी, थोड़ा जानकारी आपसे मैंने ली है। आपने एक मुझे और चीज़ बताई कि उनकी बहन जो है सोशल मीडिया पे कुछ धमकी दे रही थी, तो वो कौन बहन है उनकी जो जीत सिंह आपके जीजा जी हैं, वो क्या धमकी दे रही थी और उसमें क्या हुआ फिर आगे?
जी, उसमें बता रही थी, जैसे सोशल मीडिया पे लिखा था उसके द्वारा, तो बताया गया था कि इसमें पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने दो, उसके बाद दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। लेकिन वो इतने आ, उससे कैसे कॉन्फिडेंस होके कैसे बोल सकती है कि इसमें दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा? उनको पहले से ही पता था कि इसमें आ, फांसी ही आएगी।
तो आपको क्या लगता है कि जो पीएम रिपोर्ट बनाई गई है उसमें कहीं ना कहीं हेरफेर किया गया है, या जिन लोगों ने पीएम रिपोर्ट बनाई है उन पे भी सवाल खड़े कर रहे हैं आप?
जी बिल्कुल, सवाल तो खड़े होते ही हैं इसमें। अगर ऐसी रिपोर्टें आती हैं, आशंकाजनक रिपोर्टें हैं, अगर इसमें डाउट क्लियर नहीं होते हमारे तो इसमें कैसे होगा फिर? जैसे कि बताया देखा जा रहा है कि उसमें हमने भी नहीं देखा, वहाँ पे फांसी पे लटकी हुई नहीं देखी। जो तहसीलदार थे, अगर ये पटवारी लोग थे, इन्होंने भी बेड पे ही लाश को पाया गया, तो ये फांसी का फंदा कैसे आ सकता है उसमें?
जी, मेरे साथ वन्दना की माँ भी हैं, बहुत दुखी हैं वो, बहुत ज़्यादा बोल नहीं पाएंगी, फिर भी थोड़ा सा बातचीत करूंगा मैं उनसे। आप क्या बोलना चाहना?
बोनो हमके चाहना उन मारी छु।
तो आप माँ बोल दी रहे होली कि कि माँ से तो बता नहीं रहे होली कि क्या होना चाहिए दकड़ी।
बोनो इनका कहाँ जाऊ मैं फ़ोन ही नहीं चाहूँ इनका नहीं बोन छो।
अच्छा, बातचीत नहीं होनी चाहिए यहाँ पे।
बातचीत नहीं होनी चाहिए।
तो दूसरा फोन में भी बातचीत नहीं करांदा छा?
उसने उसके पास कभी फ़ोन दिया ही नहीं और कभी बात नहीं करवाई उससे।
अच्छा।
अगर हम उस उसके पति के फ़ोन से फ़ोन करते थे वो उसको देता ही नहीं था फ़ोन। वो कहता था कि वो रोटी बना रही है, वो कपड़े धो रही है, वो काम पे लगी हुई है, उस कभी उसी से बात नहीं कराता था। और वो उसके पास फ़ोन कभी था ही नहीं, एक साल हो गया था उसके शादी हुए, और ना वो उसने कभी उसको मैके भेजा, यहाँ एक बार भी नहीं भेजा मैके। भेजा तो इस डिमांड से भेजा कि अपने मम्मी पापा से पैसे ला, बस तेरे बाप ने कुछ नहीं दिया।
एक चीज़ और इसमें आ रही थी कि आप लोगों की तरफ से भी आरोप जो लगाया गया है, जो मैंने कहीं देखा भी है, कहीं छपा हुआ, कि उसने पहले भी कोई लड़की से अफेयर था या उसको घर पे रखा हुआ था, ये बात उसने कभी कही आपसे ये बात कभी?
कहते उसने नहीं कही, लड़की ने कभी नहीं कही, पर लोग हम लोगों ने सुना ना, लोग कहते थे कि ऐसा हुआ है, हमने भी नहीं देखा,
अच्छा, तो क्या लगता है आपका कि वो कहीं दूसरी जगह शादी करना चाह रहा था, ऐसी भी आशंका है क्या कुछ?
हमें ऐसे कुछ पता नहीं है।
तो आपने देखा कि ये जो गहड़ गांव है टिहरी का, जो यहाँ पे ये बालगंगा तहसील का जो इलाका है, पूरा गांव ये दहशत में है कि कैसे उनकी केवल 22 साल की एक जो उनकी बेटी थी उसकी हत्या कर दी गई। और अगर ऐसा ही होता रहे तो कल ये किसी और लड़की के साथ भी हो सकता है। मेरे साथ यहाँ की कुछ बहू बेटियां भी हैं, वो भी अपनी बात रखना चाहेंगी। आइए उनसे बातचीत करेंगे। आप क्या लगती हैं वन्दना की?
हम वन्दना के गांव वाले ही हैं, हम उनके चाची लगते होंगे शायद। पर वन्दना एक गरीब घर की लड़की है, उसके साथ बहुत अन्याय हुआ है। उन्होंने खुद लटका के फिर उसको बोला, उसने फांसी लगाई। ऐसा कोई लड़की कर सकती है भला? उसके साथ एक छोटी सी बेटी है उसकी, उसकी वो नहीं होगी उसको कि मेरी बेटी है, कैसी रहेगी, क्या करेगी ये। जब किसी लड़की की बच्ची हो जाती है ना तो उसको पता होता है कि माँ का खून कैसा होता है, तो वो ऐसा कभी नहीं कर सकती क्योंकि वो गरीब घर की लड़की थी। अगर गरीब घर की लड़की के साथ अगर ऐसा हुआ तो लोग सब डर जाएंगे अपनी बच्ची को ब्याहते हुए, तो ऐसा नहीं होना चाहिए।
आ, क्या चाहती हैं आप, क्या आ, सजा मिलनी चाहिए इन लोगों को?
हाँ जी, सजा मिलनी चाहिए क्योंकि उसको फांसी होनी चाहिए। जैसे लड़की के साथ हुआ वैसे उसके साथ भी होना चाहिए। हम यही चाहते हैं, हमको लड़की की वो चाहिए बस, उसको इंसाफ चाहिए। ठीक, धन्यवाद।
तो आपने देखा कि पूरे जो इलाका है और ये गांव जो गहड़ है, इन लोगों में कितना दुख है इस घटना को लेके। और मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि जो उत्तराखंड के प्रवासी हमारे भाई लोग हैं जो महाराष्ट्र में रह रहे हैं, गुजरात में रह रहे हैं, कई लोगों के मुझे व्यक्तिगत रूप से फ़ोन आए कि आप वहाँ जाइए और इस खबर को करिए, क्योंकि ये खबर मीडिया में भी ढंग से आ नहीं पाई और शायद इसी वजह से इस मामले को दबाने का प्रयास भी कहीं किया जा रहा होगा। लेकिन हम इस खबर के तह में जाने की कोशिश करेंगे और टिहरी का जो पुलिस प्रशासन है या राजस्व प्रशासन है उससे जानकारी हासिल करेंगे कि क्या जो पीएम रिपोर्ट आई है उसमें कहीं कोई गड़बड़ी की संभावना है या जो गले को दबने से मौत की बात बताई जा रही है वो कैसे हो सकता है, क्या वो हत्या की गई और उसे फांसी से लटकने का रंग दिया जा रहा है। ये सारी चीज़ें इस तहकीकात में स्पष्ट हो पाएंगी और वो जल्दी ही हम आपके सामने लेकर आएंगे। जागो उत्तराखण्ड के लिए गहड़, घनसाली, टिहरी गढ़वाल से आशुतोष नेगी की रिपोर्ट।